Hello everyone, welcome to the student channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे ALP Technician का जो वीकली स्टडी प्लान है उसमें पंद्रहवें वीक में हमें क्या करना है, क्या पढ़ना है, वो सारे टॉपिक को इसमें डिस्कस करेंगे। चौदह वीक का स्टडी प्लान अपलोड किया जा चुका है। जो लोग नहीं देखे हैं और जो लोग चैनल पर नए हैं वो प्लेलिस्ट में जा करके वो पूरे चौदह वीक का स्टडी प्लान देख सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप फॉलो कर सकते हैं, जिससे आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा समय से और जो जो चीज़ें आपको पढ़नी है वो सारी चीज़ें मैंने उसमें सीरियल वाइज करके उसमें लिखा हुआ है। तो आज हम पंद्रहवें वीक का स्टडी प्लान देखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले कुछ पॉइंट मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने अभी तक चौदह वीक का स्टडी प्लान बना दिया है और उसमें जो शुरुआत में बहुत से लोग इसमें जुड़े रहे, धीरे धीरे करके उनमें रेगुलरिटी नहीं बनी रही। मैंने दस वीक तक का, ग्यारह वीक तक का मैंने रेगुलर में वीडियोज़ डाला था। इधर दो तीन वीक के स्टडी प्लान थोड़ा लेट आए हैं, कारण ये था कि थोड़ी ट्रेनिंग चल रही थी और कुछ और ड्यूटी से रिलेटेड काम थे, तो थोड़ा सा late late weekly study plan आ रहे थे। लेकिन अब मैं सोच रहा हूँ कि चीज़ों को और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे और जो भी वीकली स्टडी प्लान पंद्रह वीक तक का अब तक अपलोड किया जा चुका है, अब मैं सोचता हूँ कि एक और अदर ग्रुप बनाया जाए जिसमें जो सीरियस स्टूडेंट है थोड़ा सा उनको ध्यान में रख करके प्रिपरेशन कराई जाए, क्योंकि जिसमें जितने भी लोग हैं वो धीरे धीरे जुड़ते हैं तो हर बार वो कमेंट सेक्शन में यही पूछते रहते हैं कि वैकेंसी कब आएगा और मेरा एलिजिबिलिटी है कि नहीं, मैं ये किया हूँ, मैंने ये डिग्री किया हुआ है। तो बेसिक चीज़ों को भी वो लोग ध्यान से नहीं देखते हैं, पहले के वीडियो जो लोगों नहीं देखे हैं। तो मैं एक अलग प्लेटफॉर्म पे मैं सोच रहा हूँ कि वहाँ पे जो सीरियस स्टूडेंट स्टूडेंट हैं जो तैयारी करना चाहते हैं उनको लेकर के एक ग्रुप बनाया जाए और वहाँ पे और अच्छे से तैयारी की जाए, क्योंकि जो धीरे धीरे लोग उसमें जुड़ना चाहेंगे तो वो जुड़ जाएंगे। तो उस पर हम बात थोड़ा बाद में करेंगे, पहले हम पंद्रह वीक का स्टडी प्लान देख लेते हैं और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, वहाँ से आप जा करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो हर वीक की तरह इस वीक भी आपको एक previous year paper question paper आपको CBT टू का करना है। आ, दस वीक तक मैंने CBT वन के प्रीवियस ईयर पेपर को हर वीक में दो दो कहा था करने के लिए, लेकिन अभी इधर पिछले पाँच वीक से मैं CBT टू के एक ही प्रीवियस ईयर पेपर को मैं कहने के लिए, तैयार करने के लिए कह रहा हूँ, पढ़ने के लिए। देखिए होता क्या है कि अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मैंने कहा है तो लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी फाइंड नहीं कर पा रहे हैं, वो शॉप पे नहीं जाना चाहते हैं और वहाँ से बुक भी नहीं खरीदना चाहते हैं। आप सोचिए दिन भर आप रील देखने में, शॉर्ट्स देखने में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन आप गूगल पे भी अगर आप चाहें तो प्रीवियस ईयर पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन उतना भी लोग करना नहीं चाहते हैं। तो ये सब बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, जब आप प्रिपरेशन कर रहे हैं इतना कर नहीं पा रहे हैं तो आपकी तैयारी कैसे बेहतर हो पाएगी। तो प्रीवियस ईयर पेपर आपको CBT टू का एक करना है। उसके बाद से रेक्टेंगल, स्क्वायर और पॉलीगॉन, ये मैंने मैथ्स में रखा हुआ है कि ये जो तीन टॉपिक हैं इसमें से आपको क्वेश्चन करने हैं, कम से कम डेढ़ सौ प्लस क्वेश्चन आपको करना है। ये आप ज्योमेट्री से क्वेश्चन है, ये अब सारा इसमें अलग अलग टॉपिक रहते हैं, लेकिन इस वीक में मैंने ये तीन टॉपिक दिया हुआ है तो इसमें आप करिएगा। इसमें जो देखिए पॉलीगन होते हैं इसमें डायगोनल निकालने रहते हैं कि नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने बनेंगे, और फाइंडिंग एंगल जैसे इंटीरियर एंगल, एक्सटीरियर एंगल जो कोण है उसका सम निकालने को दे देता है। तो ये बेसिक फार्मूले पे तीन चार फार्मूले हैं, उस पर आप ये क्वेश्चन कर ले जाएंगे। बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं, विद इन मुझे लगता है पंद्रह सेकंड के अंदर ये क्वेश्चन हो जाते हैं।
तो इस वीक के स्टडी प्लान में आपको मैथमेटिक्स में इतने ही टॉपिक करने हैं। रीजनिंग में आपको सीरीज बेस्ड क्वेश्चन आपको देखना है, नंबर सीरीज, अल्फ़ाबेट सीरीज और अल्फा न्यूमेरिक सीरीज जैसे क्वेश्चन देखना है। जैसे क्या कहूँ कि मैं अगर मैं कहता हूँ कि ए लिखा है, सी लिखा है, ई लिखा है, फिर उसके बाद से अगला सीरीज क्या होगा, ये बहुत बेसिक चीज़ मैं बता रहा हूँ। तो इस तरह से सीरीज बेस्ड जितने क्वेश्चन होते हैं इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन लगता है और आपको जो अल्फ़ाबेट है उसका जो नंबर है, पोजीशन वैल्यू है, वो आपको याद रखनी पड़ती है और मल्टीप्लिकेशन करना पड़ता है, डिवाइड करना पड़ता है। ये जब नंबर सीरीज आती है तो, तो इसमें थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस रहेगा, इसमें कैलकुलेशन रहेगा, तो उतना जल्दी ये क्वेश्चन हो जाएगा। और कभी-कभी क्या होता है कि क्वेश्चन जल्दी नहीं हो पाता है तो आपको उस क्वेश्चन को स्किप करना ज़्यादा उचित समझना चाहिए, क्योंकि उसके चक्कर में आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे और आगे जो आसान क्वेश्चन है हो सकता है उसमें कम टाइम देने पर वो सॉल्व हो जाए, तो वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा, उसके लिए समय कम बच जाएगा। तो ये सब क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि जितना ज़्यादा प्रैक्टिस किए रहेंगे, जब आप एग्जाम में आता है तो आप विद इन ट्वेंटी से थर्टी सेकेंड में या मुश्किल से मुझे लगता है पचास सेकंड के अंदर हो जाना होता है तो हो जाता है, नहीं तो आपका टाइम ही लॉस होता है इसमें। तो इस पर प्रैक्टिस करने पे ही इसमें थोड़ा सा पकड़ बनेगी। तो सीरीज बेस्ड क्वेश्चन आपको इस वीक के इसमें करना है। नेक्स्ट है जनरल साइंस। जनरल साइंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है सी बी टी वन के लिए भी और सी बी टी टू के लिए भी। तो इस वीक में आपको क्या करना है, जैसे ए एल पी के प्रिपरेशन आप कर रहे हैं तो ए एल पी के जितने भी साइंस के क्वेश्चन है वो तो आपको देखने ही देखने हैं, लेकिन ग्रुप डी में भी साइंस का जो पोर्शन है वो बहुत बड़ा है और इसी में आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो इसका पेपर अगर आज जो लोग कर रहे हैं साइंस को ध्यान में रखते हुए, तो उनको तो डेफिनेटली एलपी में भी फ़ायदा होगा। तो ग्रुप डी में आए हुए जो क्वेश्चन हैं उनकी सीरीज अगर आपके पास है, चाहे आप मार्केट से भी खरीद सकते हैं उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो उसके क्वेश्चन की आप 200 प्लस साइंस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिएगा। मैं इस वीडियो में 200 कह रहा हूँ, जो लोग सीरियस स्टूडेंट हैं मुझे लगता है वो 1000 प्लस भी क्वेश्चन करेंगे। क्योंकि देखिए जो नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, जैसे मान लीजिए अगर मैं मैं ये कहूँ कि 100 क्वेश्चन पूरा पेपर में है तो 50 क्वेश्चन 55 क्वेश्चन तो ऑन एवरेज स्टूडेंट करता ही करता है। लेकिन उसके बाद से जब क्वेश्चन डिफिकल्ट होते जाते हैं तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस किए रहेंगे उतना ज़्यादा आप क्वेश्चन कर पाएंगे। उसके ऊपर आपको एक एक क्वेश्चन बढ़ाने के लिए ज़्यादा ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो जो सीरियस है वो ऑब्वियस सी बात है मेहनत करेगा। मैं जो वीकली स्टडी प्लान बनाता हूँ, जो एक एवरेज स्टूडेंट है जो, जो प्रिपरेशन अपना उतने अच्छे से नहीं कर पा रहा है, तो उसको एक बूस्ट देने के लिए मैं सारी चीज़ें बताता हूँ और उससे आगे ही आपको बढ़ के करना है। उससे कम करेंगे तो आप समझिए कि बिल्कुल आप प्रिपरेशन के लिए उतना ज़्यादा सीरियस नहीं है। तो 200 क्वेश्चन मैंने लिखा है, तो ऐसा नहीं है कि 200 क्वेश्चन ही करने से आपका एकदम सिलेक्शन हो जाएगा। जो थोड़ा सा सीरियस है वो डेफिनेटली 200 पे नहीं मानेंगे, वो 300, 400 क्वेश्चन, 500 क्वेश्चन भी क्वेश्चन वो ग्रुप डी के करेंगे। तो मिनिमम आपको जनरल साइंस में ग्रुप डी के 200 प्लस क्वेश्चन इसमें करने हैं। नेक्स्ट है जनरल नॉलेज और करंट अफेयर में। तो करंट अफेयर में मंथली मैगजीन में आपको मई मंथ का, जून तो महीना चल ही रहा है, मई मंथ का जो मैगजीन है आप जो मंथली मैगजीन है आप मार्केट से कोई भी खरीद सकते हैं, जो रेगुलर आप पढ़ते हैं वो कोशिश करिएगा उन्हीं को आप परचेज करने के लिए। तो मई मंथ का मैगजीन आप इसमें कवर करिएगा। नोट्स बनाना मत भूला करिए, हमेशा आप करंट अफेयर्स का नोट जरूर बनाया करिए। उसके बाद से कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन आपको 100 क्वेश्चन मैंने पिछले वीक में भी कहा था, इस वीक भी मैं कह रहा हूँ 100 क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करनी है। कंप्यूटर से भी क्वेश्चन आता है और कुछ आसान भी रहते हैं, कुछ थोड़ा सा डिफिकल्ट रहते हैं। अगर आपने कंप्यूटर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस में नहीं रखा है, चलाया नहीं है, तो हो सकता है कि उसके आसान क्वेश्चन भी आप गलत कर ले जाएँ। तो आप कोशिश करिएगा कम से कम 100 क्वेश्चन इस बार भी कंप्यूटर का आप इस वीक में प्रैक्टिस करिएगा। नेक्स्ट है, पिछले वीक में हमने हिस्ट्री और ज्योग्राफी को कवर किए करने के लिए कुछ टॉपिक को कहा था। बाकी इस वीक मैं पॉलिटी को इंक्लूड कर रहा हूँ। पॉलिटी में बहुत ज़्यादा मैं नहीं पढ़ा था और मैं लोगों को उतना ज़्यादा कहता भी नहीं हूँ पढ़ने के लिए, क्योंकि एसएससी के एग्जाम में बहुत ज़्यादा डीप क्वेश्चन आते हैं, लेकिन पॉलिटी में बहुत रटे रटाए क्वेश्चन रहते हैं, बहुत ज़्यादा पूछा भी नहीं जाता है। तो पॉलिटी में सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ वही है कि संविधान सभा का गठन और उस समय की जो जो घटनाएँ घटनाएँ हैं संविधान सभा से रिलेटेड, संविधान बनने से रिलेटेड, उसको लागू होने तक का, तो वो चीज़ें आपको इसमें पढ़नी है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ना है। जैसे जितने भी संविधान सभाएं हुई हैं और अलग अलग कमेटियां बनी थी, उनके अध्यक्ष कौन थे, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। जो महत्वपूर्ण आर्टिकल हैं वो क्वेश्चन आता है, जैसे आपात से रिलेटेड क्वेश्चन आ, आ जाता है, आर्टिकल से रिलेटेड, मिनी संविधान किसे कहते हैं, वो किस आर्टिकल में, किस संशोधन में, संशोधन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है। तो इस तरह के जो पेटेंट क्वेश्चन एक तरह से कहा जाए कि जो हर एग्जाम में कॉमन होते हैं, पूछे जाते हैं, तो उसकी अगर आप प्रैक्टिस कर ले जाएंगे तो हो सकता है अगर आपके पेपर में दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन अगर आ भी जाता है तो एक आध क्वेश्चन दो क्वेश्चन ऐसे रहेंगे कि जो नॉर्मल पैटर्न पे रहते हैं, और हो सकता है कि दोनों ये तीनों क्वेश्चन आपका नॉर्मल उसी पैटर्न पे आ जाए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही आ जाए, और संभावनाएं भी ज़्यादा इसी से बनती हैं। तो कोशिश करना है कि आपको पॉलिटी में भी आपको 200 प्लस क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, पढ़ने हैं, उसको रीड करना है और जो चीज़ें नई हैं उसको लिख करके नोट्स बना के आपको रखना है। नेक्स्ट है C B T two trade paper. Electrician मेरा ट्रेड था और मैं इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रीशियन ट्रेड को मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ <laughs> अपनी वीडियोज़ में उसको टारगेट में देने के लिए। बाकी अदर ब्रांच के जो, जो हैं उसके जो टॉपिक है मुझे उतना ज़्यादा आइडिया नहीं है, लेकिन उसको भी मैं पूछ करके आपको बताऊंगा ज़रूर। तो इस वीक आपको सी बी टी टू में ट्रेड पेपर में बेसिक इलेक्ट्रिसिटी को कवर करना है। ये आपके सी बी टी वन के लिए भी इंपॉर्टेंट है, सी बी टी टू के लिए भी इंपॉर्टेंट है, और सी बी टी टू में जो पार्ट ए का पोर्शन आता है उसमें भी जो बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग है उसमें भी इलेक्ट्रीशियन से कुछ बेसिक क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। तो आपको बेसिक इलेक्ट्रिसिटी पढ़ना है। ट्रेड पेपर निकालना बहुत ही आसान है और मैंने कई वीडियो बनाया भी हैं, उसको देख सकते हैं आप, और फ्यूचर में और भी वीडियोस मैं इस पर बना दूंगा। टेस्ट सीरीज में आपको कोशिश करना है कि दो फुल टेस्ट सीरीज देनी है आपको सी बी टी वन से रिलेटेड। प्रीवियस ईयर का भी क्वेश्चन करते हैं तो भी कोई गलत बात नहीं है, तो आप कोई भी टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन करके आप इससे टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। तो ये था 15 वीक का स्टडी प्लान, और जो लोग नए हैं चैनल पे वो पिछले वीडियोज अगर देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। Thank you, all the best.